हेलो गाइस, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं internal structure of the cell. इससे पहले पढ़ चुके हैं external structure of the cell, जिसमें हमारा सेल वॉल, कैप्सूल, स्लाइम माउल्ड से फिम्ब्री, पिलाई, ये सभी उसमें हमने एक्सप्लेन कर चुके हैं, बेटर वे में एक्सप्लेन किए हैं। आप वहाँ पर जा सकते हैं, लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा इस वीडियो में। तो चलिए अब बढ़ते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं इधर लेते हैं। तो हमारा इंटरनल स्ट्रक्चर सेल में, इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ सेल का पहला पार्ट जो होता है वो होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। अगर हम आउटर सेल इनर की ओर बात करें तो सबसे पहले हमारा आउटर लेयर होता है क्या, सेल की, जो प्रोकैरियोटिक या बैक्टीरिया की मैं बात करूं तो वहाँ आउटर लेयर होता है। देखिए इस फिगर में मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, आउटर लेयर तो लेयर होता है स्लाइम माउल्स और उसको कैप्सूल, ठीक है, उसी को बोलेंगे स्लाइम माउल्ड और कैप्सूल। इन दोनों में डिफरेंस होता है, मैंने उसमें बता दिया है। उसके बाद होते हैं सेल वॉल। सेल वॉल के नीचे क्या होते हैं, सेल मेम्ब्रेन, और यहीं से हमारा इंटरनल स्ट्रक्चर स्टार्ट होता है, ठीक है। तो चलिए आते हैं यहाँ पर पढ़ते हैं कि सेल मेम्ब्रेन को और क्या बोलेंगे, साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलेंगे, ठीक। अब इनकी लोकेशन जैसे कि मैंने बताया कि ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नीचे होते हैं, तो beneath the cell, sorry cell wall के नीचे होते हैं, इसलिए बेनीथ द सेल वॉल हम बोले हैं, ठीक। अब थिकनेस की बात करें तो 7.5 सेंटीमीटर के होते हैं इनके थिकनेस। अब स्ट्रक्चर, जो हम स्ट्रक्चर ये पढ़ रहे हैं ये किसके द्वारा एक्सप्लेन किया गया, कौन से मॉडल के द्वारा एक्सप्लेन किया गया, तो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के, जो कि सिंगर एंड निकोलसन द्वारा दिया गया था 1974 में। यानी कि हमारा क्वेश्चन अगर पूछ दे कि ultra structure of the bacteria is explained by which model, then answer will be what, fluid mosaic model in seventeen, uh, 1974 by the Singer and Nicolson, ठीक है। अब बात करते हैं इनके कंपोजिशन की। तो कंपोजिशन इनका क्या होगा, किस चीज़ से ये मिलके बने हुए हैं, तो फॉस्फोलिपिड प्लस प्रोटीन के मिलके बने होते हैं, ठीक है। फॉस्फोलिपिड का परसेंटेज कितना होता है, तो 20 टू 30% फॉस्फोलिपिड होते हैं हमारे, और प्रोटीन कितने होते हैं, 60 टू 70% होते हैं। अब बात करते हैं कि ये फॉस्फोलिपिड जो होते हैं इनके दो लेयर में प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए बाई लेयर हम बोलते हैं, ठीक है। फॉस्फोलिपिड बाई लेयर हम बोलते हैं इसको, फॉस्फोलिपिड इसको बाई लेयर बोलेंगे। और ये जो हमारा प्रोटीन होता है, प्रोटीन भी टू पार्ट्स में होते हैं, दो तरह के प्रोटीन हमारे प्रेजेंट होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। तो पहला हमारा जैसे कि हम डिवाइड कर रहे हैं तो इंट्रिंसिक और इंटीग्रल प्रोटीन बोलते हैं, एक ही चीज़ है, इंट्रिंसिक और इंटीग्रल प्रोटीन एक चीज़ है, और एक्सट्रिंसिक और पेरिफेरल प्रोटीन दूसरा प्रोटीन होता है, ठीक। तो इनके बारे में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। पहले ये फॉस्फोलिपिड आप देख लीजिए, इस फिगर में मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ कि ये बाई लेयर है, एक ऊपर वाला लेयर हो गया और एक नीचे वाला लेयर यानी बाई लेयर हो गए। और ये प्रोटीन जो हमारा है ये इंट्रिंसिक प्रोटीन है, और ये जो प्रोटीन है एक्सट्रिंसिक प्रोटीन और पेरिफेरल प्रोटीन, यानी एक्सट्रिंसिक यानी बाहर की ओर जो है, इंट्रिंसिक जो अंदर घुसा हुआ है, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में यही चीज़ होता है। अब इनके बारे में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ अच्छे तरीके से। तो इंटीग्रल प्रोटीन या फिर इंट्रिंसिक प्रोटीन के बारे में अगर बात करूँ कि इनका फंक्शन क्या है, इन, इनका काम क्या है, ये क्यों ऐसे डिवाइड किए गए, तो इनका काम यही है कि जो फास्फोलिपिड लेयर से सबस्टांस अंदर नहीं जा सकता है वो किसके द्वारा जाएगा, इस प्रोटीन के द्वारा जाएगा। इसीलिए इस प्रोटीन को हम क्या कहते हैं, कैरियर प्रोटीन भी बोलते हैं। ये उसको ढो कर ले जाता है जो कि हमारे बाई लेयर से नहीं जा पाते हैं, ठीक। दूसरा है ये चैनल प्रोटीन, ये चैनलिंग का काम करता है, जोड़ने का काम करता है। तीसरा ये इंजाइम की तरह एक्ट करता है। अब बात करता हूँ अगर एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, ये जो बाहर की तरफ प्रोटीन होते हैं, इनका काम क्या होता है, ये रिसेप्टर की तरह काम करता है। रिसेप्टर, रिसेप्टर मीन्स सिग्नलिंग, यानी जो भी हमारा सिग्नलिंग जाएगा, भेजा जाएगा, तो यहाँ पर ये रिसेप्ट करके अंदर भेजेंगे और उधर से जो आएगा ये रिसेप्ट यानी कि लेकर बाहर भेजेंगे, तो ये रिसेप्टर की तरह काम करता है, ठीक। दूसरा ये है कि सरफेस एंटीजन की तरह भी ये काम करता है। कौन? एक्सट्रिंसिक प्रोटीन सरफेस एंटीजन और रिसेप्टर की तरह काम करता है। और हमारा इंटीग्रल यानी इंट्रिंसिक प्रोटीन कैरियर प्रोटीन का काम करता है, चैनल और एंजाइम फॉर्मेशन या सिंथेसिस या जो भी बोल सकते हैं ट्रांसफर, तो ये इनका काम है। अब इनके बारे में कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स जान लेते हैं। ये तो हमारे फंक्शन के बारे में हुआ। अब इनके फीचर्स क्या हैं, ये कैसे होंगे, तो ये जो होते हैं permanently attached to the surface, यानी कि ये जो होते हैं परमानेंटली अटैच होते हैं हमारे सरफेस से। जो फॉस्फोलिपिड बाई लेयर है प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, मतलब मैं बात कर रहा हूँ, ये क्या होते हैं, परमानेंटली अटैच रहते हैं, यानी हमेशा ये अटैच रहेंगे, ठीक है। वहीं बात करता हूँ अगर एक्सट्रिंसिक का, तो ये टेम्पोररी अटैच अटैच रहते हैं, यानी कि इनको हम रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। अब इनको रिमूव करना होगा किसको, इंटीग्रल प्रोटीन को अगर रिमूव करना होगा तो हमको सेल डैमेज करना पड़ेगा, तब जाके उसमें से हम रिमूव कर पाएंगे। और यहाँ पर बिना डैमेज किए हुए हम इनको रिमूव कर सकते हैं, इसीलिए इसको क्या कहा गया है, टेम्पोररी अटैच बोला गया है, ठीक है। दूसरा बात यह है कि जो एक्सट्रिंसिक प्रोटीन होते हैं, इंट्रिंसिक प्रोटीन जो होते हैं, जिसको हम इंटीग्रल प्रोटीन बोल रहे हैं, वो 70% of the total membrane protein, यानी कि हमारा जितना भी मेम्ब्रेन प्रोटीन है, कितना मेम्ब्रेन प्रोटीन है, इंटीग्रल, इंटीग्रल और एक्सट्रिंसिक जो प्रोटीन है, अगर दोनों को हम बोल रहे हैं कि 100% प्रेजेंट है इसमें, तो उसमें से 70% कौन प्रेजेंट किसका होगा, 70% इंट्रिंसिक प्रोटीन का होगा, और जो बचा 30% उसमें कौन अवेलेबल है, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, यानी ये ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं और इनकी अमाउंट क्या होती है, कम होती है।
अब बात करते हैं अगर इसको हटाना हो, मैंने बोला था कि इसको परमानेंटली अटैच रहते हैं। अब हटाने के लिए क्या करेंगे, डिटर्जेंट यूज़ करेंगे टू रिमूव दिस, यानी कि जो है हमारा इंट्रिंसिक प्रोटीन जी है या फिर इंटीग्रल प्रोटीन है उसको हम डिटर्जेंट यूज करके हटा सकते हैं। लेकिन डिटर्जेंट यूज करने से क्या होते हैं, हमारे सेल डैमेज हो जाते हैं। इस वजह से हम बिना सेल को डैमेज किए हुए इसको नहीं हटा सकते हैं। और इसको हम इजीली वे में dilute solution of N A C L, यानी कि एन ए सी एल का सोल्यूशन से हम इसको रिमूव कर सकते हैं। जैसे ऑस्मोटिक शॉक, ऑस्मोटिक शॉक क्या होता है, जैसे हमने सोल्यूशन किया, वहाँ का कंट्र, जो कंसंट्रेशन हो गया पूरी तरह से बिखर गया। अब इनफ्लक्स यानी जो अंदर जाएगा मटेरियल और बाहर जो आएगा मटेरियल वो एकदम फास्ट वे में मूव करने लगेंगे। इस वजह से वो क्या होता है, सरफेस पर जो रहते हैं वो धुल जाते हैं और हट जाते हैं। सरफेस पर जो प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं इन्फ्लक्स और आउटफ्लक्स के वजह से ये क्या होते हैं, हट जाते हैं। अब बात करते हैं कि linked with the hydrophilic and hydro hydrophobic both, यानी कि ये देखिए मैं स्ट्रक्चर में देख रहे हैं कि ये जो हाइड्रोफिलिक है और ये हाइड्रोफोबिक है, ये जो है पूरी तरह से हमारा क्या, कौन इंट्रिंसिक प्रोटीन जो अंदर की तरफ एकदम घुसा हुआ है, यानी कि ये बाहर से पूरे अंदर तक, यानी एक छोर से दूसरे तक छोर तक गया हुआ है हमारा, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, हमारे जो ये दिख रहे हैं हाइड्रोफोबिक हेड दिख रहे हैं और ये जो हाइड्रोफिलिक हेड दिख रहे हैं, ये दोनों से अटैच हैं, ठीक है। अगर वहीं हम बात करें एक्सट्रिंसिक प्रोटीन का, यानी कि जो बाहर की तरफ प्रेजेंट है, तो इसमें देखिए ये सिर्फ हाइड्रोफोबिक हाइड्रोफिलिक से ही अटैच हैं, ठीक है। ये सिर्फ किससे अटैच हैं, हाइड्रोफिलिक से ही अटैच हैं। तो ये हमारा क्या था, हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन या बोले तो साइटो साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन या बोले तो सेल मेम्ब्रेन के इतना जो था ये स्ट्रक्चर था और उनके कंपोनेंट थे, ठीक है। अब बात करते हैं अगर इनके फंक्शन के बारे में मैं बात करूं तो मैंने किसका फंक्शन के बारे में बात कर रहा हूं, अभी सेल मेम्ब्रेन के बारे में बात कर रहा हूं। अगर इनके फंक्शन के बात करूं तो ये क्या करते हैं, फिजिकल बैरियर करते हैं, यानी बाहर से कोई भी अटैक करता है या फिर कोई एंटीबॉडी मतलब गया उसके अगेंस्ट खड़ा हो गया, तो उसमें ये क्या करते हैं, फिजिकल बैरियर का काम करते हैं, यानी वो अंदर घुसने ही नहीं देंगे उसको, बैरियर टाइप का, ठीक है, यानी कि हेल्प करते हैं उसको जिंदा रहने में। कौन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। दूसरा चीज़ है कि सेलेक्टिव परमिएबिलिटी, यानी कि अगर कोई भी हम फ्लूइड डाले तो वो अंदर नहीं जाएंगे, ठीक है, कोई भी फ्लूइड डाले वो अंदर नहीं जाएंगे, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को अच्छा लगेगा, ठीक है, उनमें से चूज करेगा और वो अपने अंदर ले लेगा, यानी कि एक सेलेक्ट करेगा किसी खास को, ठीक है, कोई भी खास फ्लूइड है उसको सेलेक्ट करेगा जो उसको चाहिए, इसी वजह से इसको बोला गया है सेलेक्टिव परमिएबिलिटी।
परमिएबल मतलब पास करना, ठीक, यानी कि वो एक सेलेक्टिव चीज़ को पास करेगा जो कि उसका नीड होगा तभी, वरना नहीं पास करेगा, ठीक, इसलिए सेलेक्टिव परमिएबिलिटी बोला गया है। तीसरा है contain specific site for the attachment of chromosomes for plasmid and plasmid, sorry chromosomes and plasmid, यानी ये क्या करता है, एक स्पेसिफिक साइट मतलब अपने पास रखता है जहां पर हमारे क्रोमोजोम्स और प्लाज्मिड अटैच होते हैं और बाद में वहीं से हमारा सेल डिवीजन क्या होता है, स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड स्ट्रक्चर जो कि हम साइटोप्लाज्म यानी कि अब सेल मेम्ब्रेन के अंदर घुसे हुए हैं हम, ठीक है, बाहर से अंदर जा रहे हैं, तो अब अंदर में क्या आएंगे, साइटोप्लाज्म आएंगे। तो ये साइटोप्लाज्म क्या होता है, it is the homogeneous, homogeneous aqueous solution bounded by the cell membrane, ठीक है, यानी कि ये क्या है, होमोजीनियस मिक्सचर है, ठीक। होमोजीनियस मिक्सचर कहने का मतलब जो भी चीज़ है एक यूनिफॉर्म वे में, यूनिफॉर्म वे में डिस्ट्रीब्यूटेड है सभी जगह, ये नहीं है कि कहीं ज़्यादा है कहीं कम है, कहीं ज़्यादा है कहीं कम, नहीं, यूनिफॉर्म वे में सभी चीज़ साइटोप्लाज्म में डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। और ये क्या है, एक्वस एक्वस सोल्यूशन होता है, यानी फ्लूइड सोल्यूशन होता है, ठीक। और ये घिरे होते हैं किससे, सेल मेम्ब्रेन से, जो कि अभी हम पढ़े हैं। अभी सेल मेम्ब्रेन के अंदर गए थे तो क्या मिला हमें, साइटोप्लाज्म मिला। साइटोप्लाज्म क्या है, homogeneous aqueous solution bounded by the cell membrane, यानी होमोजेनियस एक्वस सोल्यूशन है जो कि सेल मेम्ब्रेन से घिरा हुआ है। अब इनको हम साइटोप्लाज्म को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है, डिवाइड करते हैं कितने पार्ट में, थ्री पार्ट में। तो हमारा पहला पार्ट आता है साइटोप्लाज्मिक एरिया, यानी कि पहला पार्ट कौन आ रहा है, साइटोप्लाज्मिक एरिया, ठीक है। साइटोप्लाज्मिक एरिया क्या होता है कि ग्रेनुलर इन अपीयरेंस, यानी कि ये किस अपीयरेंस कैसा दिखता है, ग्रेनुलर में दिखता है, यानी ग्रेनुलर कहने का मतलब ग्रेन्स टाइप का, ठीक है, छोटे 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 माने खुरदुरा टाइप का दिखेगा यहाँ पर, ठीक। Granulars in appearance and rich in ribosome, यहाँ पर क्या होते हैं, राइबोसोम रिच होते हैं, यानी राइबोसोम कहने का मतलब यहाँ पर खुद समझ जाना है कि राइबोसोम का काम क्या है, प्रोटीन सिंथेसिस करना, यानी इस एरिया में, साइटोप्लाज्मिक एरिया में क्या होता होगा, प्रोटीन ज़्यादा होता होगा, क्योंकि यहाँ पर सिंथेसिस होता है प्रोटीन। दूसरा हमारा क्या है, क्रोमो, क्रोमेटिन एरिया। क्रोमेटिन क्या होता है, डीएनए का पार्ट होता है, ठीक है। इस वजह से अगर क्रोमेटिन एरिया नाम रखा गया है, यानी कि वो क्या होगा, डीएनए में वहां पर रीच होगा, ठीक। तीसरा क्या है, फ्लूइड पोर्शन। हमारा तीसरा पोर्शन क्या है, फ्लूइड पोर्शन है। तो फ्लूइड पोर्शन में क्या होते हैं, डिजोल्व सबस्टांस, यानी जो भी सबस्टांस है, जैसे कि हम सेल के सॉल्यूट्स मान लें, मेटाबोलाइट्स मान लें, या इनऑर्गेनिक कोई भी मान लें, सल्फर फास्फोरस जो भी होगा इनऑर्गेनिक या मेटाबोलाइट्स या सेल सॉल्यूट्स होंगे, ये किस रीजन में प्रेजेंट होंगे, हमारे फ्लूइड पोर्शन में प्रेजेंट होंगे। तो पहला पोर्शन में क्या होगा, हमारा रिच इन राइबोसोम्स होगा, जिसको हम साइटोप्लाज्मिक कहते हैं, और ये किस चीज़ ग्रैनुलर इन अपीयरेंस होगा। दूसरा हमारा क्रोमेटिन एरिया होता है, जहाँ पर रिच इन डीएनए, यहाँ यहाँ पर डीएनए जो होता है ज़्यादा मतलब प्रेजेंट होता है। तीसरा है हमारा फ्लूइड पोर्शन, जहाँ पर हमारे डिजॉल्व सबस्टांसेस रहते हैं। क्या रहते हैं? डिजॉल्व सबस्टांसेस, यानी cell solute, metabolites, inorganic ions. ठीक, अब बात करते हैं इंक्लूजन्स की। इंक्लूजन्स क्या होते हैं, तो इनको बोला गया है कि ये क्या होते हैं, फॉरेन मटेरियल बोलते हैं इसको, ठीक है। Foreign material contain within the cell membrane, ठीक है। Foreign material contain within the cell membrane, यानी कि एक ये फॉरेन मटेरियल होते हैं जो कि सेल मेम्ब्रेन के अंदर रहते हैं, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन के अंदर रहते हैं कौन, इंक्लूजन्स, जिसको हम बोलते हैं फॉरेन मटेरियल्स भी, ठीक है। अब ये देखिए कि inclusion granules are usually reserve material for usually reserve material of some sorts, यानी कि ये क्या कह रहा है कि इंक्लूजन ग्रेन्यूल्स जो होते हैं ये सैक टाइप होते हैं। सैक टाइप मीन्स जैसे कि किसी थैली टाइप, ठीक है, थैली टाइप। तो उनमें जो थैली होता है हमारा, उनमें कुछ छोटे-छोटे इकाई भरे होते हैं। किस चीज़ के, हम बोल सकते हैं कि एनर्जी कंटेंट के लिए कुछ चीज़ भरेंगे, या फिर हमारा अभी यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो हमको यहाँ यही समझना है कि ये सैक लाइक होते हैं जो कि रिजर्व करते हैं मटेरियल को, यानी कि एनर्जी को, या फिर बोले तो गैस वेक्यूल को, या फिर कोई पिगमेंट हो उसको क्या करते हैं अपने अंदर रिजर्व रखते हैं, यानी कि अपने पास रखते हैं रिजर्व में, ठीक है। रिजर्व मतलब क्या होता है, नीड, अकॉर्डिंग टू नीड हम उसको यूज करेंगे, ठीक, उस टाइप के रखते हैं। लेकिन क्या होते हैं, छोटे इकाई में रखते हैं, यानी कम रखते हैं, थोड़ा रखते हैं, ठीक। अब थोड़ी सी इनके बारे में पढ़ लेता हूँ कि कितने प्रकार के इंक्लूजन्स हो सकते हैं, इनका फंक्शन क्या हो सकता है। तो चलिए ये साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स में पहला हम पढ़ते हैं कि ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन स्टोर करते हैं, जो कि क्या होता है, carbon, reserve carbon and energy sources. क्या होते हैं, reserve carbon and energy sources का ये क्या होते हैं, रिजर्व रखते हैं, यानी अपने पास रखते हैं, कार्बन और एनर्जी सोर्सेस को अपने पास रखते हैं, ये ग्लाइकोजन होते हैं। तो पहला अगर हम किसी, ये देखिए यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट प्रेजेंस हो सकते हैं सभी चीज़ में। अगर कोई bacteria में ग्लाइकोजन है तो कोई bacteria में पॉली, पॉली बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटरेट भी हो सकते हैं, या गैस, गैस वेक्यूल्स भी हो सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि एक bacteria में इन ये सभी चीज़ प्रेजेंट हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि मतलब यही चीज़ सब में प्रेजेंट होंगे, नहीं। तो चलिए पहला हमारा पढ़े थे साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन में ग्लाइकोजन्स पहला स्टोर कर सकता है, ग्लाइकोजन स्टोर करेगा, ठीक है। केमिकल कौन सा स्टोर करेगा, ग्लाइकोजन। लेकिन ग्लाइकोजन का काम क्या है, ये कार्बन को रिजर्व करता है, जो कि बनता है 50% हमारा bacteria का जो बॉडी होता है वो कार्बन से ही बनता है, ठीक है। किसी भी चीज़ को लिविंग ऑर्गेनिज्म में कार्बन ही रहता है, जिसके वजह से उसका बॉडी बनता है, ठीक है।
तो और दूसरा चीज़ क्या होता है, एनर्जी सोर्सेस है, यानी कि उसको एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए, ठीक। दूसरा होता है साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स, ये भी हो सकता है कि पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटरेट ब्यूटराइट एसिड, यानी कि ये भी रख सकता है, पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटराइट एसिड भी रख सकता है। और इनका काम क्या है, reserve carbon and energy sources. इनका भी काम क्या है कि ये कार्बन को अपने पास रखते हैं और एनर्जी सोर्सेज को अपने पास रखते हैं। उस थैली में जो रहेगा कार्बन का सोर्स रहेगा और एनर्जी सोर्स रहेगा, किस फॉर्म में, तो पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटराइट एसिड के फॉर्म में रहेगा, ठीक। तीसरा हम पढ़ते हैं कि पॉलीफॉस्फेट, ठीक है, पॉलीफॉस्फेट, पॉलीफॉस्फेट का क्या काम है, तो रिजर्व फास्फेट, यानी कि ये क्या करते हैं, फास्फेट को अपने पास रखते हैं, उस थैली में क्या रखते हैं, फास्फेट को रखते हैं। अब देखिए जैसे हम एटीपी पढ़ते हैं, जैसे एटीपी, एटीपी हमारे बॉडी में प्रोड्यूस होता है, यहाँ पर फास्फोरस होता है, जिसके वजह से हमारा एटीपी क्या होता है, अगर टूटता है तो फास्फोरस बॉन्ड के टूटने के वजह से बहुत ज़्यादा हमारा एनर्जी रिलीज होता है। ये फास्फोरस ही होता है जो कि हाई एनर्जी हमें प्रोवाइड करता है। तो ये देखिए यहाँ पर पॉलीफॉस्फेट भी हमारे ग्रेन्यूल्स साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स में रह सकते हैं और ये bacteria में भी प्रेजेंट रह सकते हैं, ठीक है। फास्फेट, फास्फेट क्या होते हैं, bacteria में भी प्रेजेंट होते हैं और ये क्या करते हैं, possibly a reserve of high energy phosphate, यानी कि हाई एनर्जी के कंटेंट ये रख सकते हैं अपने पास, लेकिन क्या रखेंगे, छोटे अमाउंट में रखते हैं, ठीक। तीसरा है कि गैस वैक्यूल्स भी हो सकते हैं हमारे साइटोप्लाज्मिक में, गैस वैक्यूल्स भी स्टोर हो सकते हैं। अब देखिए गैस है तो सिंपली बात है कि उसमें गैस ही होगा और कोई कंटेंट नहीं होगा, ठीक है। अब इनका काम क्या है कि ये बायोन्सी प्रोवाइड करते हैं, यानी कि तैरने में उनकी हेल्प करते हैं। अगर कोई bacteria में बायोन्सी है तो समझ जाना है क्या है उनमें, साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स में क्या है, गैस वैक्यूल्स है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, बायोन्सी प्रोवाइड करते हैं, ठीक। कोई bacteria फ्लोट करेगा तो समझ जाना है कि गैस वैक्यूल्स है, उसमें साइटोप्लाज्मिक में गैस वैक्यूल्स स्टोर है जो कि बायोन्सी प्रोवाइड कर रहा है। अब कुछ ऐसे bacteria हैं जो पिगमेंट स्टोर करते हैं, ये हमारे क्या थे, ये हमारे जो थे एनर्जी सोर्स थे, ये क्या थे, एनर्जी सोर्स थे। तीन, glycogen, poly beta hydroxy butyrate acid और पॉलीफॉस्फेट, ये क्या थे, एनर्जी थे, ये एनर्जी स्टोरिंग कंपाउंड थे, ठीक। ये क्या थे, हमारे गैस वेहिकल्स थे जो कि बायोन्सी की प्रोवाइड कर रहे हैं। ये क्या है हमारा, यहाँ पर ये पिगमेंट, पिगमेंट भी स्टोर कर सकते हैं हमारे साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स। अब पिगमेंट्स की बात करूं तो फाइकोबिलिसोम्स पहला पिगमेंट होगा, और ये कहाँ प्रेजेंट होता है, तो साइनोबैक्टीरिया में प्रेजेंट होता है, साइनोबैक्टीरिया, ठीक है, साइनोबैक्टीरिया में ये प्रेजेंट होता है। और ये क्लोरोसोम्स, क्लोरोसोम्स है तो सिंपल सी बात हमें क्या यूज कर देना है, क्लोरोफिल किस चीज़ में, किस चीज़ के लिए यूज करते हैं, यानी ग्रीन प्लांट के लिए यूज करते हैं। तो यहाँ पर ग्रीन bacteria के लिए हमें यूज करना है, ठीक, क्योंकि ये साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स जो होते हैं हमारे bacteria में होते हैं। तो ये क्या होंगे, क्लोरोसोम्स किसमें, तो ग्रीन bacteria में। और फाइकोबिलिसोम्स किसमें, साइनोबैक्टीरिया में। और इस साइनोबैक्टीरिया का अदर नेम क्या है, ब्लू ग्रीन अलगी भी हम इसको बोलते हैं, ठीक। अब इनका काम क्या है, ये पिगमेंट जो स्टोर होते हैं, तो सिंपल सी बात है कि इनका काम होगा लाइट हार्वेस्टिंग पिगमेंट, यानी कि ये लाइट को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, एज ए एनर्जी सोर्स, ठीक। तो हमारा तीन स्ट्रक्चर हो गया। अब चौथा स्ट्रक्चर है मेसोसोम्स, ठीक है। तो ये जैसा कि आप देख सकते हैं यही हमारा क्या है, मेसोसोम्स है, ठीक। अब बात करते हैं मेसोसोम्स के बारे में, ठीक। तो मेसोसोम्स को और हम क्या कर सकते हैं, कॉन्ड्रियोइड्स बोल सकते हैं, ठीक है। अदर नेम ऑफ मेसोसोम्स अगर पूछा जाए तो कॉन्ड्रियोइड्स बोलेंगे, ठीक। अब एक मेसोसोम्स होता क्या है, a organelle of bacteria that appear और invagination in the form of the vesicles in the plasma membrane, यानी ये भी एक वेजाइकल्स के ही फॉर्म में रहते हैं, यानी कि सैक लाइक ही स्ट्रक्चर होते हैं, जो कि कैसे दिखते हैं, कैसे दिखते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में घुसे हुए दिखते हैं, यानी कि ये बाहर से घुसे हुए रहते हैं, उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन को अंदर ढकेले हुए घुसे रहते हैं, ठीक है। जैसे कि आप स्ट्रक्चर में देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये क्या क्या करते हैं, इनवेजिनेट करते हैं इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर घुसे होते हैं। अब इनकी काम जान लेते हैं कि इनका फंक्शन क्या होता है। तो in DNA replication and septa formation during the cell division, यानी कि इनका काम होता है कि डीएनए जो हमारा होता है वो रिप्लिकेट करता है, तो ये क्या करते हैं मेसोसोम्स, उसमें हेल्प करते हैं। डीएनए रेप्लिकेशन में क्या करते हैं, इनके हेल्प करते हैं, और सेप्टा फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं ड्यूरिंग द सेल डिवीजन। यानी कि हमारा सेप्टा कैसे होता है, ऐसे मान लीजिए कि कोई bacteria है, ये bacteria हो गया हमारा। अब ये होता है क्या, ऐसे ऐसे देखिए, अब ये क्या हो रहा है, सेप्टा फॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पर अंदर से ऐसे ऐसे सेप्टा फॉर्मेशन हो रहा है, यानी कंस्ट्रिक्शन यहाँ पर होगा, और यहाँ पर जो पोर्शन है ये कंस्ट्रिक्ट करेगा, और कंस्ट्रिक्ट कंस्ट्रिक्ट करते करते क्या होगा, सट जाएगा। इसी चीज़ को हम क्या बोल रहे हैं, सेप्टा फॉर्मेशन। और जैसे ही सटेगा ये दोनों क्या होंगे, अलग अलग हो जाएंगे, ठीक। तो ये septa formation during the cell division में हेल्प करता है मेसोसोम्स, ठीक है। दूसरा है एक्सक्रेशन ऑफ एक्सोजाइम, ठीक है। एक्सक्रेशन ऑफ एक्सोजाइम यानी कि क्या करते हैं, जैसे कि सेल के बाहर कोई भी चीज़ फंक्शन हो किसी इंजाइम का, तो ये क्या करते हैं, सेक्रेशन एक्सक्रेशन करते हैं, यानी कि एक्सक्रेट करते हैं बाहर की ओर। उस इंजाइम को क्या करते हैं, अंदर में इंजाइम जो फॉर्मेशन हो रहा है और जो इंजाइम का फंक्शन बाहर में काम है, तो इसको क्या कहें, उसी को एक्सो इंजाइम बोलेंगे, जिसका काम बाहर में हो, सेल के अंदर में ना हो। तो ये क्या करेंगे, एक्सक्रेट करते हैं बाहर की ओर, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि सेल वॉल फॉर्मेशन, ये सेल वॉल फॉर्मेशन में भी हमारा हेल्प करते हैं। कौन? मेसोसोम्स हमारा सेल वॉल फॉर्मेशन में भी हेल्प कर सक, करते हैं। और इनका अगला फंक्शन है distribution, respiration, secretion of daughter cell, यानी कि जो हमारा ये डॉटर सेल बना, ये जो हमारा डॉटर सेल बना है, इनका काम क्या है, मेसोसोम्स उसमें क्या हेल्प करते हैं, अगला मतलब डिवीजन हो जाने के बाद तो ये क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन का काम करते हैं, रेस्पायरेशन का काम करते हैं, सेक्रेशन का काम करते हैं, ठीक है। यानी कि उनको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कराएंगे, रेस्पायरेशन में हेल्प करेंगे, और सेक्रेशन यानी जो भी एंजाइम उनको नीड होगी उसमें ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। कौन? मेसोसोम्स हेल्प करते हैं, यानी कि माने तो इनकी ग्रोथ में हेल्प करते हैं, ठीक है। कौन? मेसोसोम्स जो डॉटर सेल है उनकी ग्रोथ में हेल्प करते हैं, जो भी उनकी नीड होगी डिस्ट्रीब्यूशन, रेस्पायरेशन, सेक्रेशन के थ्रू वो उनकी हेल्प करते हैं। तीसरा चीज़ है कि इंक्रीज इन सरफेस एरिया, यानी कि सरफेस एरिया को भी वो बढ़ा देते हैं, ठीक है। अब अगला हमारा क्या है, न्यूक्लियर मटेरियल, ठीक। तो अब बात करते हैं न्यूक्लियर मटेरियल क्या होते हैं। तो न्यूक्लियर मटेरियल में जैसे हम सबसे पहले न्यूक्लियाइड के बारे में पढ़ेंगे, और ये हम अभी पढ़ रहे हैं प्रोकैरियोट्स की। तो प्रोकैरियोट्स में हमारा न्यूक्लियाइड जो होते हैं, यहाँ पर हम देखेंगे in prokaryotes genetic material without the nuclear membrane, यानी कि जो जेनेटिक मटेरियल हमारा है प्रेजेंट है, जैसे कि हम इस फिगर में देख सकते हैं, ठीक है। ये क्या है, यहाँ पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होते हैं। जो भी हमारा जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट है यहाँ पर, इनका कोई बाउंड्री नहीं है, ठीक है। ये साइटोप्लाज्म में भी, साइटोप्लाज्म में ही है, इनका कोई बाउंड्री नहीं है। वहीं अगर हम बात करें यूकैरियोट्स की, तो इनका एक स्पेशल बाउंड्री होता है जिनके अंदर जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होते हैं, ठीक। अब इनका अदर नेम क्या है, न्यूक्लियोइड्स का अदर नेम क्या दिया गया है, तो क्रोमेटिन बॉडी दिया गया है, न्यूक्लियर इक्विवेलेंट भी बोलते हैं, बैक्टीरियल क्रोमोसोम भी बोलते हैं, ठीक है। और कितने ये डीएनए कंटेंट करते हैं, content one large circular DNA, यानी कि एक लार्ज सर्कुलर डीएनए ये कंटेंट करते हैं, एक लार्ज सर्कुलर डीएनए ये अपने पास रखते हैं, बस एक ही, ठीक। अब उसके बाद प्लाज्मिड आता है। तो प्लाज्मिड क्या होता है, प्लाज्मिड जो होता है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए मॉलिक्यूल्स होता है, यानी कि न्यूक्लियाइड को छोड़कर न्यूक्लियाइड रीजन में जो डीएनए प्रेजेंट है हमारा, एक लार्ज सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट है, उसके अलावा ये क्या होते हैं, डीएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं प्लाज्मिड जिनको हम बोल रहे हैं, यानी कि ये क्या है, एक्स्ट्रा यानी अतिरिक्त क्रोमोसोमल डीएनए होते हैं जो कि न्यूक्लियाइड को छोड़कर होते हैं, यानी न्यूक्लियाइड को इसमें नहीं लिया गया है, न्यूक्लियाइड दूसरा चीज़ हो गया, प्लाज्मिड दूसरा चीज़ हो गया, ठीक है। ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं। ये क्या करते हैं, that replicate independent of the chromosome, यानी कि ये जो हमारा प्लाज्मिड यानी न्यूक्लियाइड रीजन में जो है ये हमारा डीएनए जो है इनसे ये इंडिपेंडेंट रिप्लिकेट करते हैं, यानी वो अपना अलग रिप्लिकेट करेंगे, ये अपना अलग रिप्लिकेट करेंगे। ये हम फिगर में देखिए दोनों को डिफरेंशिएट कर रहे हैं। ये हमारे क्या हो गए, ये जो हमारे लार्ज सर्कुलर डीएनए हो गए जो कि न्यूक्लियाइड रीजन में प्रेजेंट है, और ये जो हो गए हमारे प्लाज्मिड हो गए, ये दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। अब देखिए कि ये क्या करता है, it contain antibiotic resistance gene, यानी कि ये जो होते हैं एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस जीन, यानी हम इन पर जल्दी मतलब अदर चीज़ अगर डाल रहे हैं कि इनको हम डीनेचर कर दे या फिर किल कर दे, तो ये इनके पास क्या होता है कि ऑलरेडी इनके पास प्रेजेंट होता है एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस जीन, जिससे वो रोकते हैं, ठीक है, कि जल्दी हमें कुछ नुकसान ना हो, ठीक। अब देखिए अगला बात करते हैं, it is used as the vector in genetic engineering, यानी कि ये जो होते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग में हम इनको वेक्टर की तरह यूज करते हैं। वेक्टर क्या होते हैं, वेक्टर जैसे हम बोलते हैं कि मलेरिया हमको हो गया तो मलेरिया मच्छर के काटने से होता है, ठीक है, मच्छर के काटने से होता है, तो इसमें किसको हम वेक्टर बोलेंगे, मलेरिया को बोलेंगे कि या फिर मस्क्यूटो को बोलेंगे, तो मस्क्यूटो को बोलेंगे, यानी कि जिसके थ्रू ये हमारा ट्रांसफ़र हुआ मलेरिया, वही है क्या, वेक्टर। तो हम जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसी को लेते हैं, किसको, प्लाज्मिड को लेते हैं स्टडी करने के लिए, ठीक है। क्या करते हैं, स्टडी करने के लिए लेते हैं। अब प्लाज्मिड जो होते हैं ये कई कितने बार तो ये होता है कि जैसे कि कोई भी bacteria अटैक किया, ये अपना प्लाज्मिड, प्लाज्मिड में अंदर में उनमें देखिए ये जीएनए है, प्लाज्मिड क्या है, ये भी एक डीएनए ही मॉलिक्यूल्स है, उनमें जो जीन होते हैं या फिर वो हेल्प करे या फिर आपको नुकसान करे। तो कितना बार इन्फेक्शन जो होता है प्लाज्मिड के ट्रांसफ़र के से होता है हमारे बॉडी में, ठीक है। जो भी हमारे bacteria रहते हैं वो हमारे बॉडी से अटैच होकर अपना प्लाज्मिड हमारे अंदर खून में डाल देते हैं और वो रिप्लिकेट होकर क्या करता है, इन्फेक्शन प्रोड्यूस कर देता है, ठीक। तो वेक्टर जो होते हैं ये हार्मफुल भी हैं और यूज़फुल भी होते हैं। हमारे जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसी पर एक्सपेरिमेंट किया जाता है, क्योंकि प्लाज्मिड निकालने से हमें कोई bacteria को नुकसान नहीं होती है, और क्योंकि हम उसका ओरिजिनली जो डीएनए पर वो उसका नेचर है वो हम नहीं निकाल रहे हैं। दोनों सेम ही चीज़ है, यह ध्यान रखना है कि दोनों का कंपोजिशन सेम चीज़ ही है, ठीक। इसी वजह से हम प्लाज्मिड निकाल कर पढ़ सकते हैं, ठीक। ये नहीं है कि ये डीएनए है तो उनका नेचर अलग हो जाएगा और ये प्लाज्मिड है तो इनका नेचर अलग हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता। तो हम जेनेटिक इंजीनियरिंग में या microbiology में जो भी हमें एक्सपेरिमेंट करने होते हैं, हम किसको यूज करते हैं, वेक्टर के तौर पर प्लाज्मिड को यूज करते हैं। अब बात करते हैं जीनोम की।
तो जीनोम क्या होते हैं? Total DNA content in the prokaryotes, यानी कि जितने भी डीएनए कंटेंट होंगे, जितने भी डीएनए, यानी कि मान लेते हैं अगर कोई भी सबस्टांस, चलिए कोई भी ऑर्गेनिज्म मान लीजिए ये चार सेल में प्रेजेंट है, ठीक है, चार सेल है। अब चारों सेल के अंदर क्या होंगे, कुछ ना कुछ डीएनए होंगे। अब इन चारों के डीएनए को मिला के जितना टोटल कंटेंट होंगे उनको क्या कहेंगे हम, जीनोम बोलते हैं। वैसे ही अगर हमारे बॉडी में अगर बात करें तो हमारे बॉडी में कितना होते हैं, 23 पेयर्स क्रोमोसोम होते हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, जीनोम बोलते हैं, ठीक। तो हमारे जीनोम क्या होता है, total DNA content in the prokaryotes. यहाँ प्रोकैरियोट्स की बात कर रहे हैं हम, ठीक। तो अगला हमारा ये है इंडोस्पोर्स। तो ये जो होता है ये काफ़ी एक्सपेंड वे में हमें पढ़ना है, लेकिन यहाँ पर टाइम कुछ ज़्यादा ही हो गया, इस वजह से मैं इसको हल्का फुल्का समझा कर, और ये जो अगर पढ़ना होगा तो इसके लिए स्पेशल वीडियो बनाई जाएगी, आप वहाँ पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो स्पोर्स यानी इंडोस्पोर्स की बात करता हूँ, तो इंडोस्पोर्स से पहले स्पोर्स हमें पढ़ना है। स्पोर्स क्या होते हैं, तो ड्यूरिंग स्टार्वेशन और अनफेवरेबल कंडीशन, यानी कि अगर स्टार्वेशन है, bacteria को कोई भी न्यूट्रिशन नहीं मिल रही है, हार्श इन्वायरमेंट है, यानी ठंडा में bacteria रहने वाला है और उसको गर्म दिया जा रहा है, तो वो क्या करते हैं, यानी कि उनको अनफेवरेबल कंडीशन दिया जा रहा है, उनको न्यूट्रिशन नहीं दिया जा रहा है, उस केस में bacteria क्या करते हैं, एक highly resistance metabolically dormant structure, यानी कि डॉर्मेंट स्ट्रक्चर यानी कि वो स्ट्रक्चर जिस पर किसी चीज़ का अफेक्ट ही ना हो, ठीक है। और हाईली रेसिस्टेंस यानी कि रेसिस्ट करते हो हर उस चीज़ को, जैसे अनफेवरेबल को रेसिस्ट करते हैं, या फिर स्टार्वेशन है तो ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट कर देंगे कि वो जितना उनके पास है उसी में वो जिंदा रहेंगे। उसके लिए ये क्या करते हैं, एक स्ट्रक्चर अपने चारों ओर डेवलप कर लेते हैं और उसी में ये क्या करते हैं, सेंचुरी तक रह सकते हैं। ये दो चार दिन की बात नहीं होती है, हम कहें तो ये चार हज़ार साल, पाँच हज़ार साल भी रह सकते हैं, दस हज़ार साल भी रह सकते हैं, सिर्फ किसकी वजह से, स्पोर फॉर्मेशन के वजह से। समझ गए, ये इतने हाईली रेसिस्टेंस और मेटाबॉलिकली डॉर्मेंट होते हैं। तो ये हमारा, जैसे कि ये हमारा bacteria हो गया, ठीक, ये bacteria हो गया, ठीक, और इसी के बाहर बाहर क्या करते हैं, वो एक लेयर क्रिएट कर देते हैं जिसको हम स्पोर्स बोलते हैं। अब इस पर कोई भी हम एक्सटर्नल चीज़ अगर डाल रहे हैं तो इन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है। ये अपना अंदर जिंदा रहेंगे और जब भी उनको कंडीशन फेवरेबल मिलेगा ये तुरंत अपना स्पोर तोड़ेंगे और बाहर आ जाएंगे। इतने ये इसी वजह से हमारा जो bacteria होते हैं या कहें तो प्रोकैरियोट्स जो होते हैं बहुत सालों तक जिंदा रहते हैं, over a decades, over a century जिंदा रहते हैं, सिर्फ एक स्पोर फॉर्मेशन के वजह से।
अब बात करते हैं इंडोस्पोर्स की, जो हमारा टॉपिक है इंडोस्पोर्स की। तो इंडोस्पोर्स क्या होते हैं? Spores formation within the parent cell, यानी कि वो जैसे कि ये हमारा पेरेंट्स हो गया, ठीक है, ये हमारा पेरेंट हो गया, ठीक। अब इसके बाहर हमारा ये स्पोर्स हो गया, ठीक। अब ये क्या करते हैं, ऐसे bacteria होते हैं कि उस स्पोर्स फॉर्मेशन के अंदर भी अपना स्पोर्स बना के रेप्लिकेट करते हैं। चलिए हम इसको दिखाते हैं। यही हमारा bacteria थी, ठीक, ये हमारा क्या था, bacteria था। अब ये रेप्लिकेट करना स्टार्ट किया, ये मैंने यहाँ पर नहीं है, चलिए <laughs> फिर से बनाते हैं, सॉरी। चलिए ये हमारा स्पोर्स हो गया, ठीक। और ये जो हमारा है bacteria है, जो कि अब क्या कर रहा है, ये स्पोर्स बाहर का लेयर है, स्पोर है ये, ठीक है, स्पोर। अब ये क्या है, ये bacteria है। अब ये क्या कर रहा है, ये खुद में अंदर अपना रेप्लिकेट करना स्टार्ट किया, ठीक है, रेप्लिकेट करना स्टार्ट किया और ये क्या करेगा, रेप्लिकेट कर देगा, ठीक है। ये क्या होगा, रेप्लिकेट कर लिया और इसके अंदर भी क्या करता है, अपना एक स्पोर फॉर्मेशन कर देता है, ठीक है। ये जो डॉटर सेल बने ये भी क्या कर लेते हैं, अपना एक स्पोर क्रिएट करते हैं, यानी स्पोर के बाहर भी एक स्पोर, यही बोला जाता है इंडोस्पोर, यानी कि एक स्पोर के अंदर एक स्पोर, और वो रिप्लिकेट कर सकते हैं इसके अंदर। तो ये बहुत ही अनोखा फीचर्स होता है जिसके वजह से bacteria की कभी भी कमी नहीं होती है और इसी वजह से हमारा इन्वायरमेंट में भी ये अगर आज मार रहे हैं तो कल जिंदा ही रहते हैं, bacteria ख़त्म नहीं होते हैं। तो यही बात है। This is all about the internal structure of the cell. तो ये हम इसका एक अलग से टॉपिक बनेगा, उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। इस प्रोसेस में जो हमने ये सिंपल वे में बता दिया, इतना सिंपल वे में नहीं होते हैं, इनके अंदर भी बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, तो ये हमें अगले वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक। Thank you.